nepal के प्रधानमंत्री kp sharma oli ने अपने देश में भगवान राम का भव्य मंदिर बनाने की बात कही है। उन्होंने इससे पहले राम का जन्म स्थल नेपाल में होने का दावा किया था। पिछले महीने ओली ने नेपाल के ठोरी के पास रहे अयोध्यापुरी में भगवान राम का जन्म स्थान होने का दावा किया था। उन्होंने कहा था कि राम का असली जन्म स्थान नेपाल में ही है। भारत सांस्कृतिक अतिक्रमण करते हुए गलत तथ्य के आधार पर उत्तर प्रदेश के ayodhya को राम का असली जन्म स्थान बता रहा है। प्रधानमंत्री ओली के इस बयान पर भारत में जबरदस्त विरोध हुआ था। नेपाल में भी राजनीतिक दलों और आम जनता ने विरोध किया था। खुद ओली की पार्टी के नेताओं ने उनके बयान का विरोध किया था। इसके बावजूद प्रधानमंत्री ओली उस बात पर अड़े रहे और अब उन्होंने इस स्थान पर भव्य ram mandir निर्माण की तैयारी करने का निर्देश दिया है। नेपाल की सरकारी समाचार एजेंसी राष्ट्रीय समाचार समिति के मुताबिक प्रधानमंत्री ओली के फोन करके ठोरी और माड़ी के स्थानीय जनप्रतिनिधियों को काठमांडू बुलाकर भगवान श्री राम की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर बनाने के लिए सभी आवश्यक तैयारी करने के निर्देश दिए हैं। प्रधानमंत्री ने ठोरी के पास स्थित माड़ी नगर पालिका का नाम बदलकर अयोध्यापुरी रखने को कहा है। साथ ही वहां के आसपास के स्थानों का अधिग्रहण कर ayodhya के रूप में विकसित करने, राम के जन्म स्थान पर भव्य ram mandir का निर्माण और राम और सीता और लक्ष्मण की बड़ी प्रतिमा स्थापित करने को कहा है। S P N nine news room से शालिनी झा की रिपोर्ट।